Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप जानना चाहते हैं कि आपके garbh में लड़का पल रहा है या फिर एक लड़की, तो आज के वीडियो में मैं आपको बहुत ही खास सिम्टम्स के बारे में बता रही हूँ। अगर ये सारे सिम्टम्स आप में नज़र आते हैं तो आप काफ़ी हद तक श्योर हो सकते हैं कि आपके garbh में एक लड़का ही पल रहा है। तो जानने के लिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करके ऑल पर दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो बिना देर के वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। तो माना ये जाता है कि अगर आपके तीनों अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में बच्चे की जो हार्ट रेट है वो 140 या 145 के आसपास है तो ये ladka hone ke sanket माने जाते हैं। वहीं अगर प्लेसेंटा की पोजीशन राइट साइड में बताई गई है, यानी कि बच्चे का जो सिर है वो राइट साइड को है, दाहिने साइड को है, तो ये ladka hone ke ही लक्षण माने जाते हैं। नेक्स्ट सिम्टम के बारे में बात करें तो अगर pregnancy के दौरान महिला के पैरों में सूजन की प्रॉब्लम हो रही है, उनकी उंगलियां सूज गई हैं, उंगलियों में उनको खुजलाहट महसूस होती है, पैर की उंगलियां उनके फूले फूले हुए से नज़र आते हैं, तो ये ladka hone ke symptom माने जाते हैं। वहीं अगर सातवें आठवें महीने से महिला का जो पेट है वो बिल्कुल नीचे की तरफ आ गया है, सारा भार नीचे की तरफ आ गया है, पेट का ऊपरी हिस्सा बिल्कुल खाली सा महसूस होने लगा है महिला को, तो ये ladka hone ke sanket माने जाते हैं। क्योंकि माना जाता है कि लड़के जो होते हैं वो ड्यू डेट से पहले ही हो जाते हैं, इसलिए पेट के निचले हिस्से में वो जल्दी ही आ जाते हैं, तो ये ladka hone ke sanket माने जाते हैं। वहीं अगर पेट के निचले में उनको हल्का फुल्का दर्द महसूस होना स्टार्ट हो जाता है सातवें महीने से, तो ये ladka hone ke symptom होते हैं। सातवें आठवें महीने में अगर महिला के ब्रेस्ट से, निप्पल से अगर कुछ पानी सा निकलता है या फिर मिल्क सा निकलता है, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण माने जाते हैं garbh में ladka hone के। अगले सिम्टम के बारे में बात करें तो अगर महिला को बहुत ज़्यादा स्मेल की प्रॉब्लम होती है, उनको किचन में जाते के साथ छौंक छौंक की महक लगती है, किसी भी चीज़ में तड़का लगने की बहुत ज़्यादा उनको स्मेल आती है, लहसुन अदरक की स्मेल आती है, रोटियां पकने की स्मेल उनको बहुत ज़्यादा लग जाती है, तो ये ladka hone ke symptom होते हैं। वहीं अगर उनके पैरों में दर्द बना रहता है, ऐंठन झंझनाहट बनी रहती है, पैरों में बग्घा लगता है, नसें चढ़ जाती है, तो ये ladka hone ke ही सिम्टम माने जाते हैं। तो इतने सारे लक्षण मैंने आपको बताए हैं, अगर इनमें से तीन चार लक्षण भी आप में मिलते हैं तो आप काफ़ी हद तक ये मान सकती हैं कि आपके garbh में एक लड़का पल रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।